सब्सक्राइब कीजिए law updates यूट्यूब चैनल को और साथ में ही बेल आइकन को प्रेस करें न्यू लॉ रिलेटेड जानकारी के लिए। अगर कोई हस्बैंड अपनी वाइफ के साथ नहीं रहना चाहता या वाइफ अपने हस्बैंड के साथ नहीं रहना चाहती, तो क्या कानून में ऐसा कोई प्रोविजन है जो हस्बैंड को वाइफ के साथ या वाइफ को हस्बैंड के साथ रहने के लिए फोर्स न कर सके? तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम इसी टॉपिक से रिलेटेड कुछ बातें करेंगे। इंडियन लॉ का प्रोविजन। अगर कोई वाइफ अपने हस्बैंड के साथ नहीं रहना चाहती है या कोई हस्बैंड अपनी वाइफ के साथ नहीं रहना चाहता है, तो इंडियन लॉ में ऐसा कोई भी प्रोविजन नहीं है जो उन दोनों को एक दूसरे के साथ रहने के लिए फोर्स कर सकें। उदाहरण के लिए, अगर कोई वाइफ अपने हस्बैंड के साथ नहीं रहना चाहती है तो पुलिस उसको हस्बैंड के साथ रहने के लिए फोर्स नहीं कर सकती है और ना ही ऐसा कोई लॉ है जो उसको हस्बैंड के साथ रहने के लिए फोर्स कर सके। ऐसे में हस्बैंड क्या कर सकता है? लेकिन यहाँ हस्बैंड अपनी वाइफ से डाइवोर्स ले सकता है किसी एक ग्राउंड पर, जैसे क्रुएल्टी के ग्राउंड पर वह डाइवोर्स ले सकता है, जिसके लिए उसको फैमिली कोर्ट में एक डाइवोर्स फाइल करनी पड़ेगी। उसके बाद कोर्ट वाइफ को एक नोटिस भेजेगा और वाइफ को कोर्ट में हाजिर होना पड़ेगा और दोनों पार्टीज इसकी सुनवाई के बाद कोर्ट डाइवोर्स की डिक्री देगा। मेंटेनेंस का प्रोविजन। यहाँ पर आपको एक बात और समझ लेनी चाहिए कि हस्बैंड को इस हाल में भी वाइफ को मेंटेनेंस देना पड़ेगा। कितना मेंटेनेंस देना होगा? मेंटेनेंस जो है वह हस्बैंड की इकोनॉमिक कंडीशन को देखकर हस्बैंड की सैलरी का 25% तक का हो सकता है, जो कि कोर्ट डिसाइड करता है। हस्बैंड एक कंडीशन में मेंटेनेंस देने से बच सकता है। अगर वाइफ अच्छा कमा लेती है तो फिर हस्बैंड मेंटेनेंस देने से बच सकता है, लेकिन उसके लिए हस्बैंड को कोर्ट में वाइफ की जॉब डिटेल्स और उसकी सैलरी स्लिप वगैरह पेश करनी पड़ती है। मेंटेनेंस kab tak dena padta hai? देखिए, वाइफ को मेंटेनेंस तब तक देना पड़ेगा जब तक कि वाइफ या तो दूसरी शादी ना कर ले या फिर उसकी डेथ ना हो। अगर वाइफ की डेथ हो जाती है या वह दूसरी शादी कर लेती है तो फिर हस्बैंड के जिम्मे उसका मेंटेनेंस नहीं रहता है। तो दोस्तों, अब तो आप समझ ही गए होंगे कि अगर कोई वाइफ अपने हस्बैंड के साथ नहीं रहना चाहती है तो कोई भी कानून उसको फोर्स नहीं कर सकता है। उम्मीद है आज की इस वीडियो से आप सभी को कुछ तो फायदा होगा। अगर आप सभी को हमारा आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, अपने फ्रेंड को शेयर करें और कमेंट करके बताएं वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद।